नमस्कार, टारगेट विद alok के 8 PM News Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ विवेक मिश्रा। खबरों की शुरुआत करने से पहले एक नज़र अब तक की हेडलाइंस पर। आईबीपी ने जारी किया ओपेन बजट सर्वे, भारत तिरपनवें और न्यूजीलैंड पहले पायदान पर। बन्नेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान में एनिमल एडॉप्शन प्रोग्राम शुरू, कोबरा के लिए 2000 और एशियाई हाथी के लिए लगेगा एक दशमलव सात पाँच लाख रुपया। यूएसएआईडी भारत को देगा अतिरिक्त तीन मिलियन डॉलर, जरूरी योजनाओं को संचालित करने में मिलेगी राहत। वाडा ने टोक्यो ओलंपिक पर प्रतिबंध लगाने का दिया सुझाव, हर साल तमाम खेलों में प्रतिबंधित दवाओं की सूची जारी करता है WADA, discus thrower Sandeep Kumari पर भी चार साल का लगा प्रतिबंध। और अब आइए खबरों को देखते हैं विस्तार से। बजट से संबंधित सूचनाओं को लोगों के बीच पहुँचाने और उत्तरदायित्वपूर्ण बजट प्रणाली अपनाने पर जोर देने के लिए खुला बजट सर्वेक्षण यानी ओपेन बजट सर्वे प्रकाशित किया जाता है। इस बजट का सर्वेक्षण अंतर्राष्ट्रीय बजट भागीदार यानी इंटरनेशनल बजट पार्टनरशिप यानी कि आईबीपी द्वारा जारी किया गया था। इस सर्वेक्षण में कोई भी देश बजट प्रस्तुत करते समय कितना ईमानदारी और पारदर्शिता बरतता है, इस पर चर्चा होती है और इसी आधार पर देश की रैंकिंग तैयार की जाती है। इस वर्ष सर्वेक्षण में कुल 117 देशों को शामिल किया गया। इस बजट को तैयार करने के लिए कई अंतर्राष्ट्रीय मानकों को ध्यान में रखा जाता है, अर्थात इस बात पर जोर दिया जाता है कि कोई देश बजट प्रस्तुत करते समय उससे संबंधित संपूर्ण सूचना देता है कि नहीं। इस सर्वेक्षण में भारत 100 में से उनचास अंकों के साथ तिरपनवें स्थान पर है, जबकि चीन 19 अंकों के साथ इस सर्वेक्षण में अंठानवे स्थान पर है, जबकि सतासी अंकों के साथ न्यूजीलैंड और दक्षिण अफ्रीका क्रमशः प्रथम और दूसरे स्थान पर काबिज हैं। इस सर्वेक्षण में आईबीपी द्वारा भारत को सुझाव दिया गया कि बजट निर्माण में लोगों की राय लेने के साथ-साथ वार्षिक बजट प्रस्तुत करने से पूर्व बजट का विवरण छापकर जनता और जनप्रतिनिधियों में बांट देना चाहिए, जिससे बजट पर जन सामान्य अपना मंतव्य दे सकें। आपको बताते चलें कि आईबीपी एक अमेरिकी कंपनी है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ संतानवे में किया गया था। इसका मुख्यालय अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन डीसी में स्थित है।
बन्नेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान ने एनिमल एडॉप्शन प्रोग्राम के तहत नागरिकों को एक वर्ष के लिए उद्यान वन्य जीवों को घर ले जाने की अनुमति प्रदान की है। बन्नेरघट्टा जैविक उद्यान से किंग कोबरा, जंगली बिल्ली, असमिया लंगूर, काला हिरन, सांभर और हाथी इत्यादि को गोद लिया जा सकता है, जिसके लिए शुल्क का भी प्रावधान किया गया है। भारतीय कोबरा को गोद लेने के लिए 2000 और एशियाई हाथी के लिए एक दशमलव सात पाँच लाख रुपया प्रतिवर्ष की दर से अदा करना होगा। आपको बता दें कि इस पहल का मंतव्य वन्य जीवों को संरक्षण में जागरूक करने के साथ साथ वन्य जीवों को विभिन्न व्यवहारों से लोगों को अवगत कराना है। गौरतलब है कि बन्नेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक के बंगलुरु में स्थित है, जिसकी स्थापना वर्ष 1972 में की गई थी और बाद में वर्ष 1974 में इसे राष्ट्रीय उद्यान घोषित कर दिया गया था। वर्ष 2006 में देश का पहला तितली पार्क यहीं पर स्थापित किया गया। यह उद्यान जंगली बिल्लियों, भारतीय तेंदुओं, बाघ, चीतों और हाथियों के लिए सुरक्षित आश्रय स्थल माना जाता है। अमेरिकी सहायता एजेंसी यानी US agency for international development ने कोविड 19 के खिलाफ लड़ाई में भारत को अतिरिक्त तीन मिलियन डॉलर देने की घोषणा की है। अमेरिकी राजदूत केनेथ जस्तर ने कोविड 19 के खिलाफ भारत के प्रयासों की सराहना की और अमेरिकी दूतावास की तरफ से एक आधिकारिक बयान जारी करते हुए यह कहा कि कोविड 19 का मुकाबला करने में भारत का समर्थन करने के लिए भारत को अतिरिक्त धनराशि जारी करना संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत के बीच मजबूत और अस्थायी साझेदारी का एक बेहतरीन उदाहरण है। इस धनराशि से भारत सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं, हेल्थ केयर एक्सेस और दीर्घायु तथा प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के अंतर्गत आने वाले 500 मिलियन गरीबों को इसका सीधा लाभ मिलना संभव हो सकेगा। संसाधनों को जुटाने और चिकित्सकीय उपकरणों के त्वरित निर्माण में भी इसका लाभ मिलेगा। गौरतलब है कि अमेरिकी सहायता एजेंसी यानी यूएसएआईडी गैर सरकारी संगठन है। इस संगठन की स्थापना 3 नवंबर 1961 में की गई थी। इसका मुख्यालय अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन डीसी में है। यह संस्था medical, health care, academic, business और अनेक क्षेत्रों में लोगों के लिए आर्थिक मदद उपलब्ध कराती है। यूएसएआईडी का मिशन करीब 100 देशों में विस्तारित है।
विश्व डोपिंग विरोधी एजेंसी वाडा यानी वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी अंतर्राष्ट्रीय खेलों में ड्रग्स के बढ़ते चलन को रोकने के लिए विश्व स्तरीय स्वतंत्र संस्था है। वाडा की स्थापना अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति द्वारा 10 नवंबर 1999 में स्विट्जरलैंड के लुसेन में किया गया था। वर्तमान में वाडा का मुख्यालय कनाडा के मॉन्ट्रियल में है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति एक गैर लाभकारी स्वतंत्र अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो खेल के माध्यम से एक बेहतरीन विश्व निर्माण के लिए प्रतिबद्ध है। यह संगठन 23 जून अठारह सौ चौरानवे को गठित हुआ। इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के लोसने शहर में स्थित है। ओलंपिक खेलों के नियमित आयोजन को सुनिश्चित करना और उचित तरीकों से ओलंपिक मूल्यों को बढ़ावा देना इस संगठन का मुख्य उद्देश्य है। वाडा हर साल उन प्रतिबंधित दवाओं की सूची जारी करता है जो तमाम देशों में खेल के दौरान प्रतिबंधित हैं। इसके साथ यह संस्था वैज्ञानिक शोध, एंटी डोपिंग के विकास की क्षमता में वृद्धि और वैश्विक स्तर पर एंटी डोपिंग कोड पर अपनी नज़र रखता है। विश्व एंटी डोपिंग संहिता सभी देशों एवं खेलों में डोपिंग विरोधी नीतियों का सामंजस्य स्थापित करने वाला एक दस्तावेज है। साल 2004 के एथेंस ओलंपिक में इस संहिता का पहली बार पालन किया गया। विश्व के लगभग 600 खेल संस्थाओं ने इस संहिता को स्वीकार किया है। वर्तमान में वाडा से मान्यता प्राप्त कुल 35 प्रयोगशालाएँ हैं जहाँ नमूनों की जाँच और अनुसंधान कार्य किए जाते हैं। दिल्ली में भी वाडा से मान्यता प्राप्त एक संस्था है। हाल ही में वाडा ने 2020 में होने वाले टोक्यो ओलंपिक सहित अंतर्राष्ट्रीय खेलों में रूस पर चार वर्ष का प्रतिबंध लगाने का सुझाव दिया है। और अब अंत में आइए कुछ ऐसी खबरों पर नज़र डालते हैं जो आपकी परीक्षाओं के लिहाज से महत्वपूर्ण हो सकता है। केंद्रीय संस्कृति मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने 2 मई 2020 को महान पुरातत्व प्रोफेसर बीबी लाल के शताब्दी वर्ष के अवसर पर professor BB Lal India rediscover नाम से ई बुक का विमोचन नई दिल्ली में किया। प्रोफेसर लाल का जन्म 2 मई 1921 को उत्तर प्रदेश के झांसी जिले में हुआ था। प्रोफेसर लाल उन्नीस सौ अड़सठ से 1972 तक भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के महानिदेशक रहे। इन्हें वर्ष 2000 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। आज यानी 4 मई 2020 से ब्रिटेन सरकार कोरोना वायरस यानी कोविड 19 महामारी लॉकडाउन के कारण छोटे कारोबारियों की मदद के लिए बाउंस बैंक लोन नाम की स्कीम शुरू करेगा, जो कि शत प्रतिशत सरकार द्वारा वित्त पोषित होगी।
हाल ही में नासा व स्पेस एक्स ने कहा कि वह 27 मई 2020 को अंतरिक्ष यात्रियों की उड़ान लॉन्च करेगा। महत्वपूर्ण यह है कि यह फैसला तब लिया गया है जब समूचा विश्व कोविड 19 महामारी से जूझ रहा है। यह एलन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स का पहला क्रू लॉन्च है। अंतरिक्ष यात्रियों को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन भेजने वाले नासा के मिशन को कमर्शियल क्रू या वाणिज्यिक क्रू नाम दिया गया है। इस मिशन में फाल्कन 9 रॉकेट के ज़रिए अंतरिक्ष यात्रियों को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर विस्तारित प्रवास के लिए भेजने की योजना है। बेहकेन व हर्ले को डेमो टू के मिशन के लिए प्रशिक्षित किया जा रहा है। ये दोनों ही यात्री अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में तकरीबन एक से चार माह तक रहेंगे। वाणिज्यिक क्रू कार्यक्रम को अमेरिकी सरकार द्वारा वित्त पोषित किया गया है। इसका प्रशासनिक कार्यान्वयन नासा की देखरेख में हुआ। इस कार्यक्रम के तहत निजी विक्रेता अंतरिक्ष यात्रियों को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन तक ले जाने के लिए क्रू वाहनों का संचालन करेंगे। डेमो वन मिशन को स्पेस एक्स ने लॉन्च किया था। यह अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में लॉन्च की जाने वाली पहली उड़ान थी। वाडा यानी वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी ने डिस्कस थ्रोवर या चक्का फेंक संदीप कुमारी पर डोप टेस्ट में फेल होने के चलते चार साल का प्रतिबंध लगाया है। संदीप कुमारी ने अट्ठावन दशमलव चार एक मीटर थ्रो से स्वर्ण पदक जीता था। फिलहाल इस बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा ये प्रयास आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।